नमस्कार दोस्तों मैं शिल्पी UPSC Current Affairs की सिरीज में आप सब का स्वागत करती हूँ पहला आसियान भारत समुद्री अभ्यास आईए जरा इसको समझते हैं भारत और आसियान के बीच पहला आसियान भारत समुद्री अभ्यास दो मई को दक्षर चीन सागर में शुरू होने जा रहा है दो मई से शुरू होकर आच मई तक चलने वाले इस साथ दिवसिये समुद्री सैन अभ्यास को भारत और आसियान के बीच बढ़ते संबंदों में एक नया अध्याय बताया जा रहा है पहले आसियान भारत समुद्री अभ्यास 2023 में भाग लेने के लिए भारतिये नौसेना के पूर्वी वेडे को दो नौसैनिक जहाद आइनस सत्पुडा और आइनस दिल्ली सिंगापूर पहुँच चुके हैं आपको बता दे कि पहले आसियान भारत समुद्री अभ्यास के उध्गाचन समारों में शामिल हुए नौसेना प्रमुक एड्मिरल आर हरी कुमार सिंगापूर द्वारा आयुजित किये जा रहे अंतरास्ट्री समुद्री सुरक्षा सम्मेलन और अंतरास्ट्री समुद्री भ्यास का हॉर्वर फेस दो मई से चार मई तक सिंगापूर के चांगी नेवल बेस पर और सी फेस साथ मई से आच मई तक साउट चाइना सी में आयुजित किया जाएगा भारत का पहला स्वदेश निर्मित निर्देशित मिसाइल विद्धुन सक आइनेस दिल्ली और पोट कॉल के दोरान अंतराश्त्रे समुद्री रक्षा प्रदर्शनी और अंतराश्त्रे समुद्री सुरक्षा समेलन में भाग लेंगे 1990 के दर्शक में भारत की लुक इस्ट पॉलिसी के परणाम सरू 1992 में भारत को आसियान का एक शेत्रिय भागीदार बन गया था आसियान दस दक्षिर पूर्व एशियाई रास्ट्रियों का राजनितिक और आर्थिक संग है कर दो एक शेत्रियों का राजनितिक और आर्थिक संग है